अब गर्वबती इस्त्री कयादू नारज जी के सानिद्य में है नारज जी उसको क्या करते है रोज भगवान की कथा सुनाते है आई-पैड नहीं चलाते है आई-फॉन नहीं चलाते है चलाते है है कमें टिवी देखती है दौक्टर पर्मानेंट करते बडरेष्ट रसोई में नी जानाया है थाई-ट्रूम्हे रहहना है कि रही हम के नहीं है बонगो अब गर्णाई थैची क्या करनाय है चौवीस गंटे क्या कर रहे है कर है कभी ये फिलम देखनी, कभी ये फिलम देखनी, कभी ये सीरियल देखना, कभी ये सीरियल देखना अचा तुम देख रहे हो, सीख वो रहा है जो अंदर बैठा है सीख वो रहा है 24 गंटे मुबाइल लेकर तुम चलाते रहते हो, सीख वो रहा है अच्छा एक बात बताओ आज कल रोते हो बच्चे को मुबाइल पकड़ा दो चुप होता है कि नहीं यह मा की कर्टूतों का फल है बच्चा रो रहा है मुबाइल पकड़ा दो एपी इस मुबाइल में तू क्या जाने भाई दो दिन का बच्चा पैदा हुआ है अभी तू मुबाइल से खुस है क्योंकि उसने सुनाई यह है गर्मे टिनिन टिनिन मेसेज की आवाज बेल की आवाज सब सुनाई उसी को लगता ही वो ही उसको फिमिलियर लगता है जैसे परिक्षित गर्मे भगवान का दर्सन करके हर किसी में भगवान को देखता है वैसे आज कल के बच्चे हर जगे पर मुबाइल की अवाज सुनके मुबाइल में ही मस्त रहते हैं आप लोग हम लोगों को मनुबादी कह देते हो और हम आवके या हम जैसे लोग संत महत्मा कथाकार आपके कल्यान की चर्चा करते हैं और आप सुखी तब हो सकते हैं जब संतान अच्छी आपके घर में हो अगर नालाइक संतान आपके घर में तो आप हैपी नहीं रह सकते हैं रह सकते हैं आपका बुड़ापा खराब हो जाता है नालाइक संतान हो जाता है तो बुड़ापा जो जवानी भी खराबी समझो नालाइक तो नालाइक किस के गर में लाइक संतान है लाइक पूछ रहों नालाइक नहीं अच्छा बता हो लाइकों का रिश्व जादा है कि नालाइकों का जोड़ से वह लो तो माबाप ज़्यादा बढ़ें के बच्चे आपके बच्चे लाइक बने उसी के लिए जरूरी है आप नो महने जितनी भी माता हैं या जो भी बाप बनने की तयारी करते हैं नो महने आपकी तपश्या आपके घर में लाइक पुत्र पुत्री को लेके आएगी नो महने की तपश्या अगर नो महने की आपकी तपश्या ठीक नहीं है तो आपके घर में लाइक बच्चे नहीं आने वाले नो महने मा को भी तपश्या करनी चाहिए नौ मेने पिता को तपश्या, अब पिता बोल रहे होंगा, हमको क्या तपश्या करनी है, तुझे अपनी गर्वतीस तरीके आगे, अब सब्द नहीं बोलने है, गाली नहीं देनी है, फाइट नहीं करनी है, चौविस वंटा सांप बन के फुंकारत ही नहीं रहना है, ओ खुल तो पिता को भी तपश्या करना पड़ेगा, नौ मैंने, इवन मैं कहूं, दादा दादी को भी करनी पड़ेगी तपश्या, या घर में सारे जितने भी लोग रहते हैं, उनको भी तपश्या करनी पड़ेगी, कि वो गलस सब्दों का प्रयोग कम से कर गर्वतीस तरीके झाल